एक बार एक एंजिनियर नाओ में नदी को क्रोस कर रहा था नाओ को मल्ला चला रहा था थोड़े से दूर गए एंजिनियर ने सवाल पूछा वहिए एक बात बताओ तुमने गनित पड़ी मल्ला कहता है नहीं साब मैंने गनित नहीं पड़ी अरे भाई तुम्हें क्या मालूम तुमने अपनी जिंदगी जाय कर दी गनित नहीं पड़े पांच-साथ मिनट बाद फिर से एंजिनियर कहता है भाई या एक बात बताओ तुम अंग्रेजी बोलते हो नहीं साब मैं अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ अरे भाई तुमने तो अपनी पूरी जिंदगी जाय कर दी तुम अंग्रेजी नहीं बोलते हो पांच मिनट बाद फिर से एंजिनियर कहता है सुनो तुम कंप्यूटर चला लेते हो नहीं साब मैं कम्प्यूटर नहीं चलाता हूँ इतना ग्यान मुझे में नहीं है थोड़ी और दूर गए पानी थोड़े थोड़ा बढ़ने लगा लहरे थोड़ी बढ़ी हुई मल्ला कहता है भईया एक बात बताओ आपको तेरना आता है नहीं साब मुझे तेरना नहीं आता आपने अपनी जिंदगी जाय कर दी हम इस बात को समझते हैं कि हर एक व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ ग्यान कुछ ना कुछ समझ इस देश में है और हमारी कोशिश होती है कि हम इन सब लोगों की बात सुने इन सब लोगों की बात समझें और फिर सरकारें चलाएं मोधी जी का आपको मैं उधारन देता हूँ उत्तर कदेश में चुना हो रहा है दाइस साल पहले नरेंद्र मोधी जी ने अब की माता गंगा है आप घमन समझो एक व्यक्षी खड़ा होता है कहता है कि गंगा सिर्फ मेरी माता है और मैं आऊंगा बनारस और मैं बनारस की मदद करूँगा क्या उत्तर प्रदेश के बाकी लोग हिंदुस्तान के बाकी लोग गंगा बिक के बेटे नहीं है क्या गंगा मा को पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ एक व्यक्षी मिला वो भी गुजुरात में जो उसका बेटा है वाइदे किये नरेंडर मोदी जी ने हिंदुस्तान से पूरे हिंदुस्तान से वाइदे किये बनारस से वाइदे किये कहा था कि हर हिंदुस्तानी को मैं पंद्रा लाक रुपे दिलवाऊंगा कहा था देश के युवाओं को वाइदा किया था कि हर साल और युवाहों को रोजगार दिल्वाऊंगा बनारस को वाइदा किया था, मुझे प्रधान मंत्री बनाओ, मैं गंगा को साफ कर दूँगा मैं बनारस को साफ कर दूँगा मैं रिंग रोड मिन्द बना दूँगा फ्री इंटरनेट दे दूँगा सोलर लाइट लगा दूँगा भोजपुरी फिल्म सिटी त्यार कर दूँगा धाई साल हो गए और शायद पहली बार पहली बार हिंदुस्तान के एक प्रधान मंत्री ने बनारस में तीन बार रोड़ शो किया है तीन बार नरेंद्र मोदी जी के रोड़ शो का री टेक हुआ है बनारस ने अपना मन बना लिया है बनारस को बात समझ आ गई है कि नरेंद्र मोदी जी ने दाई साल पहले हम सब से जूट बोला था अब नरेंद्र मोदी जी जितना भी वहाँ दोरा करना चाहें कर सकते हैं चुनाओ के समय बनारस के लोग नरेंद्र मोदी और बीजेपी को वहाँ पे हराने जा रहे हैं यह सचाई है हिंदुस्तान के सामने मैंने यह बात उत्तर प्रदेश में कही ही मैं यहाँ भी कहना चाहता हूँ हिंदुस्तान के यवाँ के सामने और इस देश के सामने एक सबसे बड़ी समच्या है हर यवा देश को बदलना चाहता है हर यवा रोजगार चाहता है नरेंद्र मोदी जी ने देश को वाइदा किया था कि मैं युवाओं को रोजगार दूँगा हमने कुछी महीने पे, कुछी दिन पहले पार्लमेंट में पूछा नरेंद्र मोदी जी ने मेक इन इंडिया की बात की स्टार्ट अप इंडिया की बात की हिंदुस्तान को बदलने की बात की मेक इन इंडिया के बबर शेर ने पिछले ढ़ाई साल में इस देश के कितने युवाओं को रोजगार दिया बीजेपी के मंत्री ने जवाब दिया बीजेपी के मंत्री ने जवाब दिया कि पिछले साल इस देश में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने सिरफ एक लाख युवाओं को पूरे हिंदुस्तान में रोजगार दिया और इस साल इस साल पूरे हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी जी ने रोजगार किसी को नहीं दिया साथ साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में है कहा मेक इन इंडिया कहा स्टार्ट अप इंडिया और कहा सच्चाई एक व्यक्ति इस देश को और इस प्रदेश को कभी नहीं बदल सकता है अगर उधर नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि मैं स्वायम देश को बदलूँगा तो इधर अर्विंद केज दिवाय जी कहते हैं कि मैं स्वायम दिल्ली को बदलूँगा यहां आज सफाई करमचारी भाई आए है रेरी पट्री वाले भाई आए है ओटो जो चलाते हैं वो आए है जुकी जोपड़ी वाले आए है अनौतराइज कॉलनी से लोग आए है मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ अर्विंद केज रिवाय जी ने और नरेंद्र मोदी जी ने आपके लिए पिछले धाई साल में क्या काम किया है मुझे बता दो साफ जो सरकार में टेंपररी बेसिस पे काम करते हैं उनकी जिंदगी बदलने को के लिए अर्विंद केज रिवाय ने यहां क्या किया है आप मुझे बताओ जब आपकी कच्ची बस्तिया अनुथराइस कॉलनी तोड़ी जा रही थी माकन जी और मैं आपको वहां दिखाई दिये आपको वहां अर्विंद केज रिवाय जी दिखाई दिये थे क्या तो सच्चा ही यह है कि जूटे वाइदों की राजनेती अर्विंद केजरिवाल और नरेंदर मोधी जी कर रहे है कुछी दिन पहले अर्विंद केजरिवाल जी की पार्टी से एक व्यक्ति मुझे मिलने आए उनकी मदद करते हैं मैंने उनसे पूछा भाई आप मुझे एक बात बताओ दिल से मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ आप अर्विंद केजरिवाल के लिए काम करते हो क्या आपको लगता है कि अर्विंद केजरिवाल ने दिल्ली में भरश्चाचार को कम किया है और दूसरा सवाल क्या आपको लगता है कि अर्विंद केजरिवाल दिल्ली से भरश्चाचार को मिटाएगा अर्विंद केजरिवाल जी के स्ट्रेटिजिस ने मुझे बोला राहुल जी मैं जानता हूं कि अर्विंद केजरिवाल दिल्ली से भरश्चाचार नहीं मिटा रहा है मैं जानता हूँ कि अर्विंद केजरिवाल दिल्ली से मिरसचाद नहीं मिटा सकता है मगर दिल्ली में बहुत गुस्ता है और अर्विंद केजरिवाल उस गुस्ते का प्रयोग करता है कुछी दिन पहले एक कॉर्परेटर आये आम आदमी पार्टी से मांकन जी के साथ मेरी मीटिंग हुई मुझे कहते हैं मैंने उनसे कहा कि देखो कॉंग्रेस में वापिस क्यूं आए आम आदमी पार्टी में क्यूं नहीं रहे मुझे कहता है राहूल जी आम आदमी पार्टी में सिरफ एक व्यक्ति की बात चलती है आम आदमी पार्टी में ना मेरी चलती है ना किसी MLA की चलती है ना दिल्ली के किसी व्यक्ति की चलती है आम आदमी में अर्विंद केज्रिवाल राजा है यह सच्चाई है यहां कॉंग्रेस पार्टी के वर्कर्द आए है आपको दिल्ली की सरकार बनानी है किसी एक व्यक्ति की सरकार नहीं दिल्ली की सरकार और मैं इस देज से आपको गैरंटी देता हूँ अभी कॉर्परेशन में चुनावारे हैं कॉर्परेशन में उन्हीं लोगों को हम टिकेट देंगे जो जमीनी काम करते हैं जो कॉंग्रेस पार्टी का काम करते हैं जो सरक में कॉंग्रेस पार्टी के लिए लड़ते हैं पैरशूट से, दबाव से एक ठिकेट नहीं दिया जाएगा, आप कॉंग्रेस का कार्यकरता अपना खून पसीना देता है, कार्यकरता लड़ता है और मैं आपको यहाँ गैरंटी देता हो कि आने वाले चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता अपने नेता अपना MLL चुनेगा। और अपना चीफ मिनिस्टर चुनेगा। बात करते हैं उनको आगे बढ़ाएंगे और जब हमारी सरकार बनेंगी गाहश जब कॉंग्रेस पार्टी करक्राइशन बनेगा है तो दिल्ली के अवाज उस कॉर्परेशन में सुनाई देगी केज़िवार जी ने और मोधी जी ने दिल्ली का और हिंदुश्तान का बहुत जबरदस नुक्सान किया है आपका इन्होंने टाइम दाया किया है आप मुझे बताओ जिस प्रकार से पिछले पंद्रा सालों में कॉंग्रेस पार्टी ने आपकी मदद की क्या केज रिवाल जी ने आपका काम किया है आप मुझे बताओ इस बार जो नुक्सान डेंगू ने आपको किया जो बच्चे डेंगू के कारण मरे क्या कॉंग्रेस पार्टी के समय वो मरते थे नहीं तो सच्चाई और जूटो वाइदों में बहुत फरक होता है कॉंग्रेस पार्टी सच्चाई की पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी जन्ता की बात सुनकर काम करती है गरीब लोगों का हुआ हिंदुस्तान के किसानों का हुआ मज़ूरों का हुआ फाइदा किसको पहुँचा हिंदुस्तान के सबसे अमीर पचास परिवानों को जिसको मोदी जी एक के बाद एक, एक के बाद एक contract दे रहे हैं पार्टी को बहीं आ देखिये पार्टी खड़ी है दिल्ली में अप्राल में आप देखना Congress Party, Corporation चुनाऊ में कैसे खड़ी होती है आप लोग Congress का कार्य करता बबर शेर है आपको किसी से डरने की ज़रुवाद नहीं है आप बबर शेर हो आप में सतर साल का इतिहास है आप समझो आप कौन लोग हो आप अर्विंद केज्रिवाल नहीं हो आप नरेंद्र मोधी जी नहीं हो आप सच्चाई हो हिंदुस्तान की और आपने इस देश को बदलने का काम किया है आप इस बात को मत भूलो कि अगर हम यहां आज ख़़े हैं तो आप लोगों ने यहां में ख़ड़ा किया है कॉंग्रेस पार्टी एक कारेकरता ने ख़ड़ा किया है पंजाब की बात करिए पंद्रह हजार कॉंग्रेस के कारेकरता ने अपना खून दिया असान की बात कीजिए बीस हजार कॉंग्रेस कारेकरता ने अपना खून दिया अंग्रेसों से लड़ाई आप लड़े आप मुझे एक बात बताओ आप मुझे एक बात बताओ नरेंद्रमोदी की 56 इंच की चैस है ना तो मुझे एक बात समझाओ जब हमारे लड़के अमरीका में मारे जाते हैं जब उनको गोली मारी जाते है तो नरेंद्रमोदी शुप क्यों है आप मुझे बताओ नरेंद्रमोदी जी के कि मुझ से एक सब क्यों नहीं निकल रहा है जब अमरीका में हमारे लोग मारे जा रहे है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जूट की राजनेती करते है ओबेमा जी से गले मिले मगर जब हमारे लोग वह मारे जाते है तो हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री एक शब नहीं कहता है क्योंकि ड़ता है हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री सच्चाई ये है कि सिरफ आप लोग सिरफ कॉंग्रेस का कार्य करता दिल्ली को आगे ले जा सकता है सिरफ कॉंग्रेस की सिर्फ दिल्ली की जनता दिल्ली का सफाई करमचारी जो जुगी जोपड़ी में रहते हैं जो इस शहर को और इस देश को चलाते हैं वो ही दिल्ली को आगे ले जा सकते हैं उनकी शक्ति आपके अंदर है उनकी शक्ति अर्विंद केज दिवाल में या नरेंद्र मोधी जी में नहीं है तो आप जाईए गवराईए मत आप जाईए कोर्परेशन चुनाओं में खड़े हो जाईए हर बूठ में आप जाईए हर घर में आप जाईए और कॉंग्रेस पार्टी की दिल्ली की सच्चाई आप दिल्ली के लोगों को बताईए आप बताईए कि कॉंग्रेस पार को रेगिवलराइज किया था और कॉंग्रेस पार्टी कि कमजोर गरीब लोगों की पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी ही आपके लिए लड़ सकती है तो जाएए बिल्कुल गवराईए मत जाएए खड़े हो जाएए और जब आपका चुनाव आएगा पोलिंग बूत में आप समर्तन करें कॉंग्रेस पार्टी को जिताएं और तीनों कॉर्परेशन ने कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बननी चाहिए नरेंद्र मोधी जी आकरी बाद नरेंद्र मोधी जी उत्तर प्रदेश आते हैं कहते हैं ब्रश्ट अचार को मिटाना है आप मुझे बताओ बिल्ली के कॉर्परेशन से ब्रश्ट और को हिंदुस्तान में कॉपरेशन हैं मगर नरेंद्र मोदी जी इसके बारे में कुछ नहीं बोलते हैं तो इनको आप निकालिए यहां से और कॉंग्रेस पार्टी की यहां कोर्परेशन लाईए आप सब आए दिल से आपने मेरी बात चुनी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद बैंक से क्याश निकालना या बैंक में क्याश जमा कराना वो केबल चार बारी कर सकते हैं यदि चार से अधिक आप एक महिने में करते हैं तो आपकी उपर 500 रुपे प्रती ट्रांजक्शन के हिसाब से कॉस्ट लगाई जाएगी आपको 500 रुपे प्रती ट्रांजक्शन के हिस आपसे बुक्तान करना परेगा